प्यारे विद्यार्थियों, BSc second year maths class में आपका स्वागत है। हमारा टॉपिक है जन general conditions of equilibrium of coplanar forces, समतलीय बलों के संतुलन हेतु व्यापक प्रतिबंध। तो इसका पार्ट है फोर और यूनिट है फर्स्ट। पार्ट थर्ड में हमने एम एन थ्योरम आदि के बारे में पढ़ा था, आज उससे रिलेटेड एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। तो एक एक समान तार ए ओ बी ओ पर दो सीधे भागों में मोड़ा गया है, जिनके मध्य कोण थीटा है। ए ओ और ओ बी की लंबाई क्रमशः स्मॉल ए और बी है। तो सिरे ए से तार को लटकाने पर ओ बी क्षितिज रहता हो तो सिद्ध करना है कि cos theta equal to B square बटे में ए ब्रैकेट में ए प्लस टू बी। तो a uniform wire A O B is bent at O into two straight portions inclined at an angle theta, OA and OB being of length small a and small b respectively. If OB is horizontal when the wire is suspended from A, prove that. तो सॉल्यूशन, तार ए ओ बी ओ पर दो सीधे भागों ओ ए और ओ बी में मोड़ा गया है, जहां कोण ए ओ बी थीटा और O A equal to small A O B small B, ये हमें दे रखा है। तो माना कि तार की लंबाई प्रति इकाई लंबाई का भार स्मॉल डब्ल्यू है, तो तार ए ओ बी निम्न बलों के अंतर्गत साम्यावस्था में है। अब डायग्राम में है ए ओ बी, ओ पर इसे मोड़ा गया है, ए से ओ स्मॉल ए है, ओ से बी स्मॉल बी है, और जो ए ओ बी के बीच कोण है वो थीटा। तो ओ ए हिस्से का भार, जो ओ ए हिस्सा है उसका भार डब्ल्यू ए, क्योंकि प्रति इकाई लंबाई का भार डब्ल्यू है और उसकी लंबाई कितनी है ए, तो इसका भार क्या हो गया डब्ल्यू ए, जो ए ओ के मध्य बिंदु जी वन पर ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर लगा है। इसी प्रकार से ओ बी हिस्से का भार डब्ल्यू बी, जो ओ बी के मध्य बिंदु जी टू पर ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर लगा है, तथा ए पर प्रतिक्रिया कैपिटल आर ऊपर की ओर है। जो प्रतिक्रिया है वो नीचे एल बिंदु पर हाँ, लंबवत होगी इसके, तो एल पर 90 डिग्री का कोण, क्योंकि प्रथम दो बल समांतर है तथा तार साम्यावस्था में, अतः तीसरा बल आर भी उन दोनों के समांतर होगा, अर्थात ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर होगा। माना आर की क्रियाशील रेखा ओ बी को एल पर तथा जी वन से क्षैतिज रेखा को एम पर मिलती है। अब जी वन पर एम पर मिलती है तो नीचे वाला ए ओ बी कोण अगर थीटा है तो ए जी वन एम बी क्या होगा, कोण थीटा होगा। अब साम्यावस्था के कारण किसी भी बिंदु के सापेक्ष तीनों बलों के आघूर्णों का बीजीय योग शून्य होता है, अतः ए के सापेक्ष आघूर्ण लेने पर, अब देखो ए के सापेक्ष जब आघूर्ण लेंगे तो डब्ल्यू ए क्या है, एंटी क्लॉकवाइज है, डब्ल्यू ए एंटी क्लॉकवाइज, तो A W dot G one M, दूरी कितनी है ए से इसकी, क्योंकि हमेशा आघूर्ण क्या आता है, भार इंटू में लंबवत दूरी, तो डब्ल्यू ए इंटू में जी वन एम, और डब्ल्यू बी क्या है, क्लॉकवाइज, तो माइनस डब्ल्यू बी और जी टू एल, इसकी लंबवत दूरी G two L equal to zero. तो डब्ल्यू कॉमन लिया, वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। A into G one M की वैल्यू फाइंड करेंगे, G one M, A G one M में। अब जो हमारे पास जी वन ए है वो इसका आधा हो गया कि मध्य बिंदु पर डब्ल्यू ए लटका हुआ है, तो A by two. G one M हमें ज्ञात करना है, बटे में ए जी वन, तो क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण। आधार बटे कर्ण क्या होता है, कोस थीटा, और G one M, A G one क्या है, ए बाई टू है, तो G one M equal to आ जाएगा A by two cos theta. तो जी वन एम आ गया A by two cos theta. अब minus B, G two L का मान भी इसी प्रकार से फाइंड कर लेंगे, वो क्या आएगा, B by two minus A cos theta equal to zero. या दोनों में सबसे पहले A square by two cos theta minus B square by two plus A B cos theta equal to zero. अब बी स्क्वायर बाई टू को राइट हैंड साइड में ले गए और उन दोनों में क्या है, कोस थीटा कॉमन है, तो कोस थीटा को कॉमन लिया तो क्या आ जाएगा, A square by two plus A B cos theta.
Cos theta. अब बटे में क्या है, दोनों के लघुत्तम दो आ जाएगा तो ऊपर इधर तो आ जाएगा A square plus two A B बटे में दो इंटू में कोस थीटा बराबर बी स्क्वेयर बाई टू। यहाँ से कोस थीटा इक्वल टू आ जाएगा <clears throat> बी स्क्वेयर बटे दो और इंटू में दो बटे में A square plus two A B, दो से दो कट जाएगा, क्या बचेगा बी स्क्वेयर बटे में A square plus two A B. और नीचे कॉमन क्या आ रहा है, ए कॉमन आ रहा है तो बी स्क्वेयर बटे में ए ब्रैकेट में ए प्लस टू बी, ये कोस थीटा की वैल्यू हमें यही फाइंड करनी थी। एग्जाम्पल सिक्स, समान भार पी पी दो डोरियों ए सी पी और बी सी पी द्वारा लटकाए जाते हैं। डोरियाँ एक चिकनी खूंटी सी के ऊपर से जाती है जो एक भारी दंड ए बी के सिरों पर बंधी है। यदि दंड का भार डब्ल्यू हो और उसका गुरुत्व केंद्र ए से स्मॉल ए तथा बी से स्मॉल बी दूरी पर हो तो सिद्ध कीजिए कि ए बी क्षितिज के साथ निम्न कोण बनाती। तो equal weights P and P are attached to two strings ACP and BCP passing over a smooth peg C. AB is a heavy beam of weight W whose center of gravity is FT from A and B FT. Show that AB is inclined to the horizon at an angle. तो tan इनवर्स ब्रैकेट में A minus B बटे में A plus B into में tan ब्रैकेट में साइन इनवर्स W बटे में दो पी, ये हमें सिद्ध करना है। तो सबसे पहले मान लिया कि ए बी दी गई दंड है जिसके सिरों पर ए सी पी और B C P, A C P और बी सी पी डोरियां बंधी है। डोरियों के दूसरे सिरों पर भार पी पी बांधे गए हैं जो एक खूंटी सी के ऊपर से गुजरती है। क्योंकि खूंटी चिकनी है इसलिए प्रत्येक डोरी में तनाव पी के बराबर होगा। अब दंड निम्न तीन बलों के अंतर्गत साम्यावस्था में है। तो किस किस के, सबसे पहले तो डोरी ए सी पी में, ए सी पी क्योंकि दो डोरियाँ बंधी हुई है ए सी पी और बी सी पी, तो ए सी पी में तनाव पी जो ए सी के अनुदिश है और डोरी बी सी पी में तनाव पी जो बी सी के अनुदिश है तथा थर्ड दंड का भार डब्ल्यू उसके गुरुत्व केंद्र जी पर ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर क्रिया रेखा एवं साम्यावस्था के कारण उपरोक्त तीनों बल एक ही बिंदु पर मिलेंगे, अतः डब्ल्यू की क्रिया रेखा भी सी से गुजरेगी। पुनः तनाव पी, पी का परिणामी डब्ल्यू से संतुलित होगा, अतः डब्ल्यू की क्रिया रेखा कोण ए सी बी को समद्विभाजित करेगी। जो डब्ल्यू की क्रिया रेखा है वो ए सी बी को क्या कर रही है, समद्विभाजित कर रही है। माना कोण ए सी जी, अब देखो कोण ए सी जी और बी सी जी, क्योंकि जो डब्ल्यू की क्रिया रेखा है वो कोण सी को समद्विभाजित करती है, तो अगर ए सी जी कोण अल्फा है तो कोण बी सी जी भी कितना होगा, अल्फा ही होगा। इसलिए डब्ल्यू स्क्वायर बराबर P square plus P square plus दो P dot P cos two alpha. हाँ, तो इसमें कौन सा फार्मूला लग गया, दो बल है हमारे पास P और Q, तो उनका परिणामी R हो तो फार्मूला होता है अगर कोण उनके बीच में कितना हो अल्फा, तो आर स्क्वायर बराबर होता है P square plus Q square plus two P Q cos alpha. तो वही फार्मूला लग गया, परिणामी क्या इनका W है, तो W की स्क्वायर बराबर P square plus P square plus two P dot P cos alpha, cos two alpha, या डब्ल्यू स्क्वायर बराबर टू पी स्क्वायर कॉमन आ गया, one plus cos two alpha equal to four P square cos square alpha. One plus cos two alpha क्या होता है, दो कोस स्क्वायर अल्फा, और दो इंटू दो चार P square cos square alpha, तो कोस अल्फा इक्वल टू आ जाएगा कोस टू अल्फा, ये cos two alpha. W square बराबर कितना आ गया, चार P square cos square alpha, तो cos square alpha equal to W square बटे में चार पी स्क्वायर, दोनों तरफ वर्गमूल ले लेंगे तो कोस अल्फा इक्वल टू आ जाएगा डब्ल्यू बटे में दो पी। या साइन नब्बे माइनस अल्फा क्या होता है, कोस अल्फा होता है, तो साइन नब्बे minus alpha equal to W बटे में दो पी, इक्वेशन फर्स्ट। यदि दंड क्षैतिज के साथ कोण थीटा बनाती हो तो कोण C G B equal to नब्बे माइनस थीटा।
ये जो ए बी दंड है वो क्षितिज से कितना कोण बना रही है, थीटा। तो जो डब्ल्यू के पास में कोण बनेगा वो क्या होगा, नब्बे, और इसके ऊपर वाला ए सी डब्ल्यू कोण कितना होगा, नब्बे माइनस थीटा। तो जो सी जी बी होगा वो कितना होगा, नब्बे माइनस थीटा शीर्ष अभिमुख कोण से। तो यही बताया कोण C G B equal to नब्बे माइनस थीटा। तो त्रिभुज ए बी सी में एम एन प्रमेय से, ए सी बी में एम एन प्रमेय से ये जो अंदर वाला कोण है वो नब्बे माइनस थीटा आ गया और ऊपर के दोनों कोण दे ही रखे हैं। तो सबसे पहले तो small A plus small B bracket में कोट नब्बे minus theta equal to A cot alpha minus B cot alpha, ये हमने एम एन थ्योरम लगा दी यहाँ, या ब्रैकेट में A plus B equal to tan theta, नब्बे माइनस क्या होता है कोट, टेन थीटा होता है इक्वल टू, दोनों में कॉमन है कोट अल्फा, ब्रैकेट में क्या आएगा ए माइनस बी, तो tan theta equal to A minus B बटे में ए प्लस बी इंटू में कोट को हमने किसमें चेंज कर दिया टेन में, टेन नब्बे माइनस अल्फा, या ए माइनस बी बटे में ए प्लस बी टेन और पाई बटे दो माइनस अल्फा, जो इक्वेशन फर्स्ट है वहाँ से इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी साइन इनवर्स डब्ल्यू बटे में दो पी, समीकरण फर्स्ट से। तो अतः tan theta equal to A minus B बटे में A plus B tan bracket में साइन इनवर्स डब्ल्यू बटे में दो पी, या theta equal to tan inverse bracket में ए माइनस बी बटे में A plus B tan bracket में साइन इनवर्स डब्ल्यू बटे में दो पी, यही सिद्ध करना था। तो सबसे पहले तो क्या किया था हमने, ए बी डोरी, ये दंड है तो इसको ए सिरे से तो बाँध, एक डोरी से बांधा गया ए सी पी से, और बी सिरे से बांधा गया है बी सी पी से, और जो दंड का भार है वो जी बिंदु पर ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर है और इसकी क्रियाशील रेखा बिंदु सी के कोण को समद्विभाजित कर रही है, और साम्यावस्था के कारण तीनों बल एक ही बिंदु पर मिलते हैं। और इसमें कौन सा फार्मूला लग गया, दो बल अगर एक बिंदु पर, दो बल P और Q एक ही बिंदु पर लगे हो तो उनका परिणामी R निम्न प्रकार से निरूपित किया जाता है। आर स्क्वायर बराबर P square plus Q square बराबर दो P Q cos two alpha से वो फार्मूला लगाया, यहाँ से कोस अल्फा का मान फाइंड किया, फिर साइन अल्फा फाइंड किया, एम एन थ्योरम लगा दी और वहाँ से हमारे पास टेन थीटा आ गया, वैल्यू पुट की और ये तो आपको जो समझाया गए हैं दो ये, आप इन्हें अच्छे से समझें और इससे रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व करें। एक क्वेश्चन आपको दिया जा रहा है उसको सॉल्व करें। तो एक छड़ जिसका गुरुत्व केंद्र उसे ए तथा बी लंबाई के दो भागों में विभाजित करता है, स्मॉल are त्रिज्या के एक चिकने गोले के अंदर पूर्णतः रखी हुई है। यदि साम्यावस्था में छड़ का क्षितिज से झुकाव थीटा हो तो सिद्ध करना है A sine theta equal to B minus A बटे में दो अंडर रूट के अंदर R square minus A B, और इसका बी पार्ट है tan theta equal to B minus A बटे में बी प्लस ए इंटू में टेन अल्फा, जहाँ छड़ गोले के केंद्र पर कोण टू अल्फा अंतरित करती है। तो a rod rests wholly within a smooth hemispherical wall of radius small r, its center of gravity dividing the rod into two portions A and B, so that if theta be the inclination of the rod to the horizon in the position of equilibrium, then ये क्वेश्चन दिया जा रहा है, इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करें।